हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपके लिए लेके आया हूं एग्रीकल्चर के जो माइनर सब्जेक्ट है उनके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए शानदार रहने वाले हैं। तो सबसे पहला जो अपना क्वेश्चन है वो है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग से, कृषि अभियांत्रिकी से। देखो क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट है, एक साथ कई क्वेश्चन है यहाँ पे। Which one is wrong statement, इनमें से गलत स्टेटमेंट अपने को चुनना है। स्टेटमेंट क्या दिए हुए हैं देखना है। मशीन का नाम दिया हुआ है, उसकी यूजफुल लाइफ है वो आवर्स में कितनी यानी घंटों में कितनी है और साल के अंदर कितनी है, ये आपको यहां पर बताना है। तो यहां पर चार आपके पास मशीनें और इंप्लीमेंट्स है जिनकी आपको यूजफुल लाइफ बतानी है, ठीक है। और ये चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इनमें से कोई सा भी एक स्टेटमेंट गलत हो सकता है और वो ही आपको देखना है गलत कौन सा है। सबसे पहले ट्रैक्टर, ट्रैक्टर की लाइफ अगर आवर्स में बात करें तो ये बोल रहा है कि दस हजार आवर्स अगर वर्किंग आवर्स हो जाते हैं बस उतनी ही उसकी लाइफ होती है। बट इंडिया में तो बीस साल, तीस साल, चालीस साल पुराने ट्रैक्टर भी आपको देखने को मिल जाते हैं ना। तो ये बातें इंडिया में लागू नहीं होती है, सिर्फ किताबों में लागू होती है, ध्यान रखिएगा। लेकिन फिर भी हमें किताबों के अकॉर्डिंग ही चलना है। तो अगर हम वर्किंग आवर्स की बात करें तो ten thousand year, sorry ten thousand hours यानी दस हजार घंटे, और साल में बात करें तो दस साल। अब जैसे मान लो कि दस साल किसी का ट्रैक्टर है वो बहुत कम चला है और उसके वर्किंग आवर्स टेन थाउजेंड आवर्स नहीं हुए हैं, तो जाहिर सी बात है वो लंबा चलने वाला है। और किसी ने क्या कर दिया कि पांच छह सालों के अंदर ही टेन थाउजेंड वर्किंग आवर्स निकाल दिए है ना, तो ये दोनों इसलिए दिए जाते हैं। तो ट्रैक्टर का जो लाइफ होता है, जीवन होता है, वो दस हजार घंटे वर्किंग आवर्स, और उसके अलावा अगर हम बात करें तो साल में दस साल है ना, तो ये तो ठीक है, ट्रैक्टर की लाइफ तो इतनी ही होती है। पावर टिलर की बात करें, जिसको आप वॉकिंग ट्रैक्टर भी कहते हैं ना, पावर टिलर जो वॉकिंग ट्रैक्टर बोला जाता है, जिसको छोटे फार्मर्स के लिए, मार्जिनल या स्मॉल फार्मर के लिए स्पेशली डिजाइन किया जाता है, पावर टिलर है जो, तो इसका जो यूजफुल लाइफ होता है वो एट थाउजेंड वर्किंग आवर्स होते हैं, यानी आठ हजार कार्य के घंटे, या फिर एज के अंदर अगर अपने साल के अंदर बात करें तो साल तो कितने होंगे, दस साल। ये भी स्टेटमेंट ठीक है, पावर टिलर की लाइफ इतनी ही होती है। स्टेशनरी जो इंजन होते हैं, जैसे ज्यादातर अपने कुएं वगैरह पे लगे होते हैं स्टेशनरी इंजन, और स्टेशनरी इंजन होते हैं ज्यादातर टू स्ट्रोक इंजन होते हैं, ठीक है। तो स्टेशनरी इंजन है उसका जो लाइफ स्पान होता है वो टेन थाउजेंड यानी दस हजार आवर्स यानी घंटे, और साल में बात करें तो बिल्कुल दस साल ही होते हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है, इसमें भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट अपने बात करें सीड ड्रिल। सीड ड्रिल बोले तो बिजाई की मशीन।
बिजाई की मशीन का इन्होंने वर्किंग आवर्स दिए हैं टेन थाउजेंड, नहीं ये वर्किंग आवर्स नहीं होता, यानी ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। वर्किंग आवर्स कितने होते हैं, पच्चीस सौ वर्किंग आवर्स, और साल के अंदर कितने, दस साल होते हैं, तब ये सही होता। तो ये स्टेटमेंट गलत है। सीड ड्रिल बिजाई की मशीन की जो आयु होती है वो पच्चीस सौ वर्किंग आवर्स होती है, या फिर साल के अंदर कितने साल होते हैं, दस साल होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो कौन सा है, डी ऑप्शन आपका राइट है। इसको आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन है, बीज के लिए कौन सा कथन गलत है? Which one is wrong statement for seed life? बीज के जीवन के या स्टोरेज के आधार पे कौन सा स्टेटमेंट यहां पर गलत है? देखिए दो तरह के सीड होते हैं, एक तो होता है ऑर्थोडॉक्स और दूसरा होता है नॉन ऑर्थोडॉक्स। ऑर्थोडॉक्स यानी रूढ़िवादी बीज, नॉन ऑर्थोडॉक्स यानी अरूढ़िवादी बीज। नॉन ऑर्थोडॉक्स को आप रिक्लिस्टेंट सीड भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे आप? रिक्लिस्टेंट सीड भी कहते हैं, ठीक है। रूढ़िवादी ऑर्थोडॉक्स सीड कौन सा होता है? जिसको अपने लो मॉइस्चर पे कम नमी पर लंबे समय तक भंडारित कर सकते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? ऑर्थोडॉक्स सीड। जैसे ज्यादातर जो बीज होते हैं उनको अपने छह से चौदह प्रतिशत नमी पर बहुत लंबे समय तक भंडारित कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगर मैं कमर्शियल सीड की बात करूं, व्यावसायिक बीज की बात करूं, तो व्यावसायिक बीजों को अपने छह से बारह प्रतिशत नमी पर लंबे समय तक भंडारित करते हैं। जैसे सीरियल्स है, सीरियल्स का सीड दस से बारह प्रतिशत नमी पर लंबे समय तक रखा जा सकता है। पल्सेज यानी दाल का जो बीज है वो दस, आठ से दस प्रतिशत नमी पर लंबे समय तक रखा जाता है। और मसाले और तिलहनी फसलें यानी स्पाइसेज और ऑयल सीड क्रॉप है, उनके सीड को अपने छह से आठ परसेंट नमी पर लॉन्ग टाइम तक रख देते हैं। सिर्फ इसमें हम क्या करते हैं, मॉइस्चर का लेवल कम करते हैं, नमी का स्तर होता है वो ही कम करते हैं। उसके अलावा हमें कुछ स्पेशल कंडीशन प्रोवाइड करवाने की जरूरत नहीं होती है, स्पेशल स्थितियां मतलब उपलब्ध करवाने की जरूरत नहीं होती है। जैसे रेफ्रिजरेटर है, कोल्ड स्टोरेज है, क्रायो प्रिजर्वेशन है, ये सब करवाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ नमी का लेवल कम कर दो और नमी के लेवल कम करने से ये मरते भी नहीं है और उसकी वजह से ये लंबे समय तक भंडारित हो जाते हैं। इस तरह के बीजों को ऑर्थोडॉक्स या रूढ़िवादी बीज कहते हैं। वहीं पे दूसरे हैंड की तरफ अपने देखें तो दूसरे बीज जो होते हैं, अगर आप उनकी नमी कम कर दोगे तो वो सीड डेड हो जाएंगे। अगर आप उनकी नमी कर दोगे, नमी कम कर दोगे तो वो बीज मर जाएंगे। उनमें आपको बीस से तीस परसेंट से ज्यादा नमी रखनी पड़ती है, कोई इलाज नहीं होता है। कम से कम इतनी नमी तो आपको रखनी पड़ेगी। अगर इतनी नमी आप रखते हो तो जाहिर सी बात है बीज को आप कम नमी के सिद्धांत पे, लो मॉइस्चर कंटेंट के प्रिंसिपल पे आप उनको भंडारित नहीं कर सकते। तो ये बीज है वो कम नमी पर भंडारित नहीं होने वाले हैं। इन बीजों को अगर आपको भंडारित करना है तो कोल्ड स्टोरेज वगैरह या लो टेम्परेचर वगैरह में आपको रखना होता है, रेफ्रिजरेटर कंडीशन में या फ्रीजिंग कंडीशन में आपको रखना होता है। इस तरह के बीज जिनको आप कम नमी पर भंडारित नहीं कर सकते वो नॉन ऑर्थोडॉक्स सीड होते हैं, यानी रिकलिस्टेंट सीड होते हैं, यानी अरूढ़िवादी बीज होते हैं। और अरूढ़िवादी बीज होते हैं मेनली क्या होते हैं, फलों के फल वृक्ष जो होते हैं उनके जो सीड होते हैं वो ही ज्यादातर आपको अनऑर्थोडॉक्स अरूढ़िवादी बीज या रिकलिस्टेंट सीड मिलते हैं। बाकी सस्य विज्ञान की फसलों के बीज मुख्यतः ऑर्थोडॉक्स यानी रूढ़िवादी बीज होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। उसके अलावा सब्जियों के बीज है वो भी कैसे देखने को मिलते हैं, रूढ़िवादी बीज ही देखने को मिलते हैं, ऑर्थोडॉक्स सीड ही देखने को मिलते हैं। अब यहां पे देखो स्टेटमेंट क्या है, मैंने दो तरह के बीज बता दी आपको स्टोरेज के आधार पे। एक है माइक्रोबायोटिक। देखो माइक्रोबायोटिक सीड वो होते हैं जिनका जीवन काल अपने उनको जिनको मतलब लो मॉइस्चर पे कम नमी पर लम, मतलब तीन साल से कम समय के लिए रख पाते हैं, जिनकी भंडारण क्षमता, ये ऑर्थोडॉक्स सीड के लिए स्टेटमेंट है, सारे के सारे, ये सारे के सारे स्टेटमेंट है ऑर्थोडॉक्स सीड के लिए ना, रूढ़िवादी बीज के लिए। जिनका जीवन काल तीन साल से छोटा होता है उसको माइक्रोबायोटिक बोलते हैं। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। तो यहां पे तो अपने को आ, गलत कथन चुनना है, रॉन्ग स्टेटमेंट देखना है, ये स्टेटमेंट तो सही है। माइक्रोबायोटिक सीड का मतलब यही होता है जिनको अपने तीन साल से कम समय के लिए भंडारित कर सकते हैं। दूसरा है मैक्रोबायोटिक। मैक्रोबायोटिक का दिया हुआ है पंद्रह से सौ साल तक जिसको भंडारित कर सकते हैं वो मैक्रोबायोटिक है, बिल्कुल ठीक है, मैक्रो भी ठीक है। तीसरा ऑप्शन देखते हैं मीजोबायोटिक। मीजोबायोटिक में लिखा हुआ है तीन से पंद्रह साल तक जिसको अपने भंडारित कर सकते हैं वो मीजोबायोटिक है। ये भी स्टेटमेंट तो ठीक है, इसने रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा, हमें रॉन्ग ढूंढना था। चौथा देख लेते हैं, चांसेस तो यही है, इसी के हैं, जाहिर सी बात है तीनों सही है तो गलत तो यही होगा। फिर भी for every decrease of five percent seed moisture content this life of the seed is double. ये स्टेटमेंट कह रहा है कि अगर हम प्रत्येक पांच प्रतिशत नमी को कम करते हैं तो बीज का जीवन दुगना हो जाता है। ये बात गलत है, ये बात गलत है। होता क्या है, मैंने कहा था ऑर्थोडॉक्स सीड है उनको लंबे समय तक रखना है, कोई स्पेशल प्रैक्टिस की जरूरत नहीं है, सिर्फ नमी का लेवल छह से चौदह परसेंट कर दीजिए। अब मान लो चौदह परसेंट नमी पर यानी मॉइस्चर पर सीड है वो छह माह के लिए, सिक्स मंथ के लिए स्टोर हो सकता है। तो अगर हम उसमें तेरह परसेंट नमी कर देंगे तो वो वन ईयर के लिए स्टोर हो जाएगा, तेरह से बारह कर देंगे तो वो टू ईयर के लिए स्टोर हो जाता है। यानी प्रत्येक एक परसेंट सीड मॉइस्चर कम करने पर सीड की लाइफ डबल हो जाती है, ये बात राइट होती। इसने कहा प्रत्येक पांच परसेंट नमी कम करने पर डबल होती है, ना ये सही नहीं है। प्रत्येक ऑर्थोडॉक्स सीड के अंदर प्रत्येक एक परसेंट नमी अगर आप कम कर दोगे, ऑर्थोडॉक्स सीड के अंदर अगर प्रत्येक एक परसेंट, ये बात कब से लागू होगी? चौदह से नीचे लागू होगी, क्योंकि छह से चौदह में तो वो स्टोरेज होंगे, चौदह से ज्यादा तो वो खराब होने के चांसेस हैं। अपने घरों में गेहूं, दाल वगैरह है ना, सीरियल्स है, पल्सेज है, यानी अनाज है, दलहन है, तिलहन है, उनके कट्टे भर के रख देते हैं। वो लंबे समय तक भंडारित क्यों होते हैं? क्योंकि उनमें मॉइस्चर कंटेंट क्या होता है, कम। पहली बात तो फसल की कटाई तब करते हैं जब फसल सूखती है, यानी दानों में बीस पच्चीस परसेंट नमी रहती है। फिर काटने के बाद उसको सूखने दिया जाता है, फिर थ्रेसिंग करने के बाद सूखने दिया जाता है। हम नमी है, मॉइस्चर है, वो चौदह परसेंट से कम ले आते हैं, जिस वजह से अपने बिना किसी स्पेसिफिक कंडीशन के एम्बिएंट कंडीशन में सामान्य स्थितियों में लंबे समय तक रख देते हैं, वो ही ऑर्थोडॉक्स है। अगर कोई ऑर्थोडॉक्स सीड तीन साल से कम कम भंडारित होता है तो माइक्रोबायोटिक है, पंद्रह साल से सौ साल तक हो जाता है तो मैक्रोबायोटिक है, और तीन से पंद्रह के बीच में होता है वो मीजोबायोटिक है। और ये छह से चौदह वाली कंडीशन है, अगर इसके अंदर प्रत्येक एक प्रतिशत नमी कम की जाए तो उसकी जो लाइफ होती है वो डबल हो जाती है। तो हमें रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना था, वो रॉन्ग स्टेट मिल गया, स्टेटमेंट मिल गया है, वो कौन सा है? डी ऑप्शन आपका सही है। अब आपको मैंने कहा था कमर्शियल जितने भी बीज हैं उनको अपने कितने परसेंट नमी पर भंडारित करते हैं, छह से बारह। याद रखिएगा सीरियल जो है वो दस से बारह परसेंट नमी पे भंडारित होते हैं, जो पल्सेज है, दाल है, वो आठ से दस प्रतिशत नमी पे, और ऑयल सीड और स्पाइसेज यानी तिलहन और मसाले हैं उनको अपने छह से आठ प्रतिशत नमी पर भंडारित करते हैं। इसको आप अच्छे से याद रख लीजिएगा। ये दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन जो है वो देखिए, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मधुमक्खियों में आपसी सूचना संचरण की विधि की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त वैज्ञानिक है। Nobel Prize winner for the discovery of discovery of method of the interpersonal communication in honey bees. आपने सुना होगा हनी बी जो अपनी सूचना होती है, भोजन की जो सूचना होती है वो डांसिंग से देती है। एक तो राउंड डांस होता है और दूसरा वेगल डांस होता है। तो ये जो सूचना देते हैं, इस बात की जो खोज की थी उसके लिए जो आ, नोबेल प्राइज मिला था वो कौन से साइंटिस्ट को, कौन से वैज्ञानिक को मिला था? फटाफट बताइए इनमें से कौन से जो वैज्ञानिक हैं जिनको नोबेल प्राइज मिला था, किस बात के लिए? इस बात के लिए कि मधुमक्खियां जो फूड की इंफॉर्मेशन होती है उसको डांसिंग वे से देती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फटाफट बताइए।
इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है वॉन फ्रिच। ए ऑप्शन आपका राइट है। कौन सा ऑप्शन राइट होगा? वॉन फ्रिच जो है वो इसका राइट आंसर होगा। अब अपने थोड़ा सा देख लेते हैं, ये राउंड डांस होता है, मधुमक्खियां राउंड डांस जो है यानी हनी बी है, राउंड डांस है, ये तब, अ, मतलब ये कौन सी इंफॉर्मेशन देने के लिए काम में लेते हैं? जब जो फूड होता है वो 50 मीटर की अंडर डिस्टेंस के अंदर होता है, यानी लेस देन 50 मीटर पे फूड होता है, 50 मीटर से कम दूरी पे फूड होता है, तब इंफॉर्मेशन है वो राउंड डांस से दी जाती है। और वहीं पर अगर 50 मीटर से ज्यादा दूरी पर भोजन होता है तब वोगल डांस जो होता है, ये वोगल डांस होता है, ठीक है, इस तरह से ये वेगल डांस होता है। एट, आ, इसको अपने जनरली क्या बोलते हैं, एट शेप डांस बोलते हैं ना, ये से इस तरह से जिग जैग मेथड से जैसे ये डांस कर रही है और ये एट बनाती है इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से डांस करती है, तो इसको हम कौन सा डांस बोलते हैं, वेगल डांस बोलते हैं, ठीक है। राउंड डांस है वो डायरेक्शन नहीं बताता है, वेगल डांस है वो क्या करता है, डायरेक्शन बताता है। वेगल डांस है वो क्या करेगा, डायरेक्शन बताता है, जैसे ये वेगल डांस है। अगर फूड क्या होता है, सनलाइट की डायरेक्शन में होता है, तब वो क्या करती है, ये वेगल डांस बिल्कुल सीधा करती है। अगर जो फूड है वो लाइट डायरेक्शन से थोड़ा कोण बनाता है एंगल, तो ये इसी तरफ एंगल बनाते हुए डांस करती है। जैसे ये मतलब मान लो सीधा सिंपल सा तरीका है कि फूड है वो बिल्कुल सन डायरेक्शन में है, तो ये बिल्कुल इस तरफ डांस करेगी। अगर क्या है सन यहाँ पे और फूड इससे 30 डिग्री एंगल पे है, तो ये भी क्या है 30 डिग्री एंगल पे ही वेगल डांस करती है। इस तरह से फूड की जो डायरेक्शन होती है वो पता लगती है। दो चीजें पता लगती है वेगल डांस से, एक तो कि जो फूड है वो दूरी पे है, कितनी दूरी पे, 50 मीटर से ज्यादा दूरी पे है, और दूसरा इससे डायरेक्शन पता लगती है कि जो सन है उससे किस डायरेक्शन के अंदर अपना फूड है उस तरफ अपने को चलना है। ये वेगल डांस की बात होती है। राउंड, राउंड डांस होता है वो क्या होता है, 50 मीटर के दायरे के अंदर अगर फूड होता है तो उसके लिए जो राउंड डांस है वो किया जाता है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमिना होती है, आ, मधुमक्खियों के अंदर, बहुत ही खूबसूरत फिनोमिना होती है। और इस चीज की जो डिस्कवरी की थी आ, वो की थी वॉन फ्रिच ने, और इनके लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था, इनके लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है अगला, मधुमक्खी में ड्रोन्स उत्पन्न होते हैं। In honey bee the drones यानी मेल्स आर प्रोड्यूस फॉर, मेल जो होते हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बी कीपिंग से आपके क्वेश्चन आते हैं, एपीकल्चर से आपके क्वेश्चन आते हैं, इसलिए तो देखिए हम चलते हैं। सबसे पहला है अनफर्टाइल्ड एग, जो अनिषेचित अंडे होते हैं, बिल्कुल ठीक है, उत्तर तो यही होगा। जो मेल होते हैं, ड्रोन होते हैं, ये अनिषेचित अंडों से, अनफर्टाइल्ड एग से पैदा होते हैं और ये हैप्लोइड नेचर के होते हैं, यानी अगुणित स्वभाव के होते हैं। ये जो मेल होते हैं, ड्रोन होते हैं, वो हमेशा ही हैप्लोइड यानी अगुणित स्वभाव के होते हैं, ध्यान रखना है अपने को। दूसरा, निषेचित अंडे जो होते हैं, फर्टिलाइज्ड एग होते हैं, उनसे जनरली फीमेल्स पैदा होते हैं, इनसे फीमेल पैदा होते हैं जो व, जो वर्किंग का भी काम करते हैं और मतलब वर्कर्स का काम करते हैं, श्रमिकों का काम करते हैं। उसके अलावा सैनिक का भी काम करते हैं, प्रोटेक्शन का भी काम करते हैं, जो फर्टिलाइज एग से फीमेल पैदा होती है। जो अनफर्टिलाइज एग से, अनिषेचित अंडों से पैदा होते हैं, वो ड्रोन्स या मेल होते हैं। ये सिर्फ रिप्रोडक्शन का काम करते हैं, यानी जनन का काम करते हैं। और जिस फीमेल को रॉयल जेली प्रोवाइड करवाई जाती है वो क्वीन बनती है। Larva feed by the royal jelly, जो मतलब फीमेल होती है और जिसको रॉयल जेली दी जाती है वो मतलब क्वीन बनती है, यानी रानी बनती है। और रानी क्या करती है, बच्चे देने का काम करती है, रिप्रोडक्शन का काम करती है, ठीक है। तो उसमें जो मेल होता है वो कौन सा होता है, अनिषेचित अंडों से तैयार होके जो इसके साथ जनन करता है, जिससे जो रानी होती है वो अंडे देती है। और जो मेल होते हैं, ड्रोन होते हैं, वो अनफर्टिलाइज्ड एग से तैयार होते हैं और हैप्लोइड अगुणित स्वभाव के होते हैं, बाकी सब क्या है, डिप्लोइड होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ए ऑप्शन आपका राइट होगा, इसको अच्छे से ध्यान में रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है प्लांट फिजियोलॉजी का, अच्छा क्वेश्चन है। मृदा में उपस्थित जल है, water is present in the soil. देखिए यहां पर आपके सामने आ, चार आ, तरह की रिएक्शन दी हुई है। एक होता है होलार्ड। देखो होलार्ड क्या होता है, होलार्ड होता है वो है, इसको चिसार्ड भी बोल देते हैं और केसार्ड भी बोल देते हैं, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन कौन सा सही है वो अपने को याद रहना चाहिए, बस इतना ही है। होलार्ड के बराबर क्या होता है, होलार्ड बराबर होता है केसार्ड प्लस इकार्ड। देखो केसार्ड या जिसको हम चिसार्ड बोलते हैं, याद रखने के लिए चिसार्ड याद रखना बहुत आसान है, ठीक है। होलार्ड का मतलब है सारा जल, होल वाटर इन सॉइल, इस मिट्टी के अंदर जितना भी पानी आ जाए, एक बार पानी गिर जाए, वो कौन सा है, होलार्ड। कंप्लीट जल को अपने क्या बोलते हैं, होलार्ड्स बोलते हैं। कंप्लीट वाटर को क्या बोलते हैं, होलार्ड। जिसमें से जो पौधे ले सकते हैं, चूस सकते हैं, वो केसार्ड। आप याद रखो चिसार्ड है ना, जिस पानी को पौधे चूस सकते हैं वो कौन सा है, चिसार्ड। और जो पानी भाग जाता है, रन ऑफ हो जाता है, भगोड़ा होता है, ऐसे ही निकल जाता है, वो कौन सा होता है, इकार्ड। वो कौन सा होता है, इकार्ड। तो होलार्ड जो होता है वो होता है केसार्ड प्लस इकार्ड, है ना। होलार्ड क्या होता है, केसार्ड प्लस इकार्ड होता है, ठीक है। होलार्ड यानी सारा जल जिसमें से जो पौधे ले सकते हैं, वो चूस सकते हैं, वो चिसार्ड है। जो ऐसे ही चला गया, ऐसे ही चला गया, वो क्या है, इकार्ड है, ठीक है। इन दोनों को मिला के क्या बोलते हैं, होलार्ड। ये दूसरा रिएक्शन तो किसी हालात में भी सही नहीं है।
तीसरा है होलार्ड बराबर केसार्ड, ये भी बिल्कुल सही नहीं है। और डी ऑप्शन है इकार्ड, इकार्ड मतलब होलार्ड प्लस केसार्ड, ये भी सही नहीं है। तो मृदा में उपस्थित जल के लिए सही रिएक्शन होगा वो कौन सा होगा? ए, यानी होलार्ड बराबर क्या होता है? केसार्ड प्लस इकार्ड। केसार्ड जो पौधे ले सकते हैं और इकार्ड जो पानी बहकर चला जाता है। तो यहां पे राइट आंसर कौन सा होगा? ए ऑप्शन आपका राइट होगा। अच्छे से देख लेना, चारों के चारों ऑप्शन राइट आंसर आपका ए रहने वाला है यहां पे। नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन है वो क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हनी मेनली कंसिस्ट ऑफ, जो शहद होता है उसमें क्या होता है? ए ऑप्शन है मोनोसेकेराइड, बी है डाइसेकेराइड, सी है पॉलीसेकेराइड और डी है फैट। देखो जो हनी होता है, शहद होता है, उसमें मेनली मोनोसेकेराइड्स होते हैं और मोनोसेकेराइड में ही मेनली क्या होता है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा? यहां पर ए ऑप्शन आपका राइट होगा, यानी हनी के अंदर मोनोसेकेराइड्स होते हैं, ए ऑप्शन राइट होगा। अब देखो और ज्यादा अच्छे से आपको देखना है, याद रखना है, तो जो 100 ग्राम हनी है उसमें 82.4 ग्राम तो आपको कार्बोहाइड्रेट देखने को मिलता है, यानी मेनली इसमें कार्बोहाइड्रेट ही होता है, जिसमें से फ्रक्टोज है वो 38.5 ग्राम है और ग्लूकोज है वो 31 ग्राम। 100 ग्राम में है तो आप इसको प्रतिशत भी ले सकते हैं। तो ये दोनों देखो बहुत अच्छी मात्रा में, तो शहद में मेनली क्या होते हैं? फ्रक्टोज प्लस ग्लूकोज होते, मेन क्या होते हैं? फ्रक्टोज प्लस ग्लूकोज, और ये दोनों क्या है? मोनोसेकेराइड। तो ध्यान रखना है, जो शहद होता है उसमें डोमिनेंटली हमेशा मोनोसेकेराइड होता है, थोड़ा हल्का सा आ, सुक्रोज होता है वो एक परसेंट ही होता है। तो इसको तो ये तो डोमिनेंट नहीं है, इसलिए हम नहीं बोलेंगे कि डाइसेकेराइड होता है। मेनली मोनोसेकेराइड, जो सुक्रोज होता है वो एक परसेंट ही होता है। जो अदर शुगर होती है कोई दूसरी भी, जैसे थोड़ी बहुत माल्टोज भी देखने को मिलती है, थोड़ी बहुत और भी देखने को मिलती है, वो 11.7 प्रतिशत ही होती है। मेन जो होती है मोनोसेकेराइड यानी फ्रक्टोज और ग्लूकोज। और सबसे ज्यादा अगर पूछ ले कि कौन सी कार्बोहाइड्रेट या कौन सी शर्करा ज्यादा देखने को मिलती है, तो सबसे ज्यादा हनी में देखने को मिलने वाली जो शुगर है वो कौन सी है? फ्रक्टोज है। दूसरे नंबर पे ग्लूकोज है, डोमिनेंटली ये दोनों ही होती है। सुक्रोज एक परसेंट होती है, बाकी बची हुई सिर्फ और सिर्फ 11.7 परसेंट के आसपास होती है। डाइटरी फाइबर बहुत कम होता है, 0.2 ग्राम होता है। प्रोटीन भी बहुत कम होता है, 0.3। वाटर 17.1 होता है। बाकी थोड़ा सा राइबोफ्लेविन, थोड़ा सा नाइसिन, थोड़ा सा विटामिन बी फाइव पेंटाथोनिक एसिड और थोड़ा आपको यहाँ पे पायरेडॉक्सिन भी देखने को मिलता है। यानी हनी में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स देखने को मिलता है। हनी में vitamin B complex B two, B three, B five और बी सिक्स देखने को मिलते हैं। ये टेबल आप लोगों के रटी हुई होनी चाहिए। और हनी में मोर देन 80% यानी 82.4% आपको कार्बोहाइड्रेट ही देखने को मिलता है। हनी मीठे होने के पीछे कारण फ्रक्टोज और ग्लूकोज है। नेक्स्ट अपने बात करें, अगला जो क्वेश्चन है वो है नोसेमा बोबिसस, नोसेमा बोबिसस जो रेशम के कीड़े में पेब्रिन नामक बीमारी उत्पन्न करता है। ये जो नोसेमा बेबिसिस है ये क्या है? फंगस है, वायरस है, बैक्टीरिया है या प्रोटोजोआ है? जो सिल्क वॉर्म होता है उसके अंदर एक डिजीज लगता है पेब्रिन। कौन सा डिजीज लगता है सिल्क वॉर्म के अंदर? रेशम कीट में पेब्रिन लगता है। और वो पेब्रिन जो होता है वो नोसेमा बेबिसिस से होता है। नोसेमा, नोसेमा बेबिस जो है ये वैज्ञानिक नाम है। ये क्या है? फंगस है, वायरस है, बैक्टीरिया है या प्रोटोजोआ है? तो ध्यान रखना सिल्क वॉर्म में लगने वाला पेब्रिन रोग प्रोटोजोआ के कारण होता है। डी ऑप्शन राइट है। और इस प्रोटोजोआ का नाम नोसेमा बोम्बेसिस है। कौन सा है? नोसेमा बोम्बेसिस है। ठीक है, अच्छे से याद रखना, ये प्रोटोजोआ से होने वाली सिल्क वॉर्म के अंदर पेब्रिन बीमारी का रोग कारक होता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि लेक इंसेक्ट है, लाख का कीट है, सिम्बायोट इंसेक्ट यानी जो सहजीवन करता है, नहीं जी। दूसरा है कॉम्युनिजल इंसेक्ट, नहीं जी, कॉम्युनिजल इंसेक्ट नहीं है। सहभोजिता वाला भी तो नहीं है, सहभोजिता में एक को फायदा होता है, एक के कोई फर्क नहीं पड़ता, वो भी तो नहीं है। तीसरा है पैरासाइट इंसेक्ट, परजीवी, बिल्कुल ये जिस पे लगता है, जिस पौधे से उससे रस चूसता है उसको तो नुकसान पहुंचाता है। लेक इंसेक्ट है वो एक पैरासाइटिक इंसेक्ट है यानी परजीवी कीट है, जिस पे लगेगा इसका जो परपोषी पौधा होगा उसको ये हमेशा ही नुकसान पहुंचाएगा, इस बात में कोई डाउट नहीं है। राइट आंसर क्या होगा? जो लेक इंसेक्ट है वो एक पैरासाइटिक इंसेक्ट है यानी परजीवी कीट है। नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन है अपना। अगला क्वेश्चन है रेशम कीट का ग्रेसरी रोग किसके जनित है? जो सिल्क वॉर्म होता है उसमें ग्रेसरी रोग भी लगता है, खतरनाक है, जिसे अपने सिल्क वॉर्म का जुंडिक, जोंडिक्स रोग भी बोल देते हैं। सिल्क वॉर्म का जोंडिक्स रोग भी बोल दिया जाता है। जनरली अपने इसको ग्रेसरी रोग बोलते हैं, लेकिन सिल्क वॉर्म का जॉन्डिस भी बोल दिया जाता है। ये किसके कारण होता है? तो रेशम कीट में लगने वाला ग्रेसरी रोग जो है वो वायरल डिजीज है। कौन सा डिजीज है? वायरल, यानी वायरस की वजह से होता है। तो राइट आंसर क्या होगा यहां पर? बी ऑप्शन आपका राइट रहने वाला है। नेक्स्ट है 10 नंबर क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, essential commodity act, essential commodity act, essential commodity act कब आया था? एसेंशियल कमोडिटी एक्ट आया था 1955 के अंदर। कब आया एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है जो, यानी आवश्यक कमोडिटी मतलब वस्तुएं, आवश्यक वस्तुएं अधिनियम जो है वो कब आया था? 1955 में आया था। इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखना है। और इसका जो राइट आंसर है एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के लिए वो है 1955। तो आज के इस सेशन में ये 10 सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। फिर जल्द ही अपने नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। Thank you.